Hello everyone, welcome back to our career foundation. Topic wise current affairs के सीरीज में मैं आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक न्यू टॉपिक संयुक्त सैन्य अभ्यास, भारत और विभिन्न देशों के बीच हुए सैन्य अभ्यास को डिस्कस करूंगी। साथ ही कुछ मैं 2019 के भी युद्ध अभ्यास को बताऊंगी जो कि भारत और विभिन्न देशों के बीच हुआ है। और इसके अलावा और भी कोई देश, भारत और विभिन्न देशों के अलावा और भी कोई देश के बीच, दो देश के बीच जो संयुक्त सैन्य अभ्यास हुए उसको भी डिस्कस करूंगी। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अपने एग्जाम का एक नंबर को कंफर्म कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इंदिरा नेवी अलेवन युद्ध अभ्यास, इंदिरा नेवी अलेवन युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों इंदिरा नेवी अलेवन युद्ध अभ्यास भारत और रूस के नौ सेनाओं के बीच हुआ है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को किन सेनाओं के बीच हुआ है, अर्थात नौसेना, थल सेना या वायु सेना, उसको भी बता दूंगी, ठीक है। तो इंदिरा नेवी अलेवन ये ट्वेंटी ट्वेंटी दो हज़ार बीस के युद्ध अभ्यास अभी मैं बता रही हूँ, 2019 के जो युद्ध अभ्यास बताऊंगी उसको मैं बता दूंगी कि ये 2019 के युद्ध अभ्यास है, ठीक है। तो इंदिरा नेवी अलेवन युद्ध अभ्यास भारत और रूस के नौ सेनाओं के बीच हुआ था और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इसका आयोजन बंगाल की खाड़ी में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो बंगाल की खाड़ी में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। कवकाज युद्ध अभ्यास किस देश में हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों रूस। कवकाज युद्ध अभ्यास रूस देश में हुआ। कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो इस युद्ध अभ्यास का आयोजन रूस में किया गया था। और ये जो युद्ध अभ्यास था कवकाज युद्ध अभ्यास, ये एक बहुराष्ट्रीय युद्ध अभ्यास था। कौन सा युद्ध अभ्यास था? तो बहुराष्ट्रीय युद्ध अभ्यास था, जिसमें लगभग 20 देश के, बीस ट्वेंटी देश के थल सेनाओं ने भाग लिया था। कितने? लगभग 20 देश के थल सेनाओं ने भाग लिया था। और जिसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो रूस में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। पैसेक्स 2020 युद्ध अभ्यास, पैसेक्स 2020 युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों अमेरिका। पैसेक्स 2020 युद्ध अभ्यास भारत और अमेरिका के नौ सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो भारत और अमेरिका के नौ सेनाओं के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन हिंद महासागर में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो हिंद महासागर में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे।
दोस्तों, मैं इतना ही डिटेल बता रही हूँ जितना आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है। एक्स्ट्रा डिटेल बताकर कोई फ़ायदा नहीं है। सातवां नेटिव फ्यूरी युद्ध अभ्यास, सातवां नेटिव फ्यूरी युद्ध अभ्यास अमेरिका और किस देश के बीच हुआ था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात। सातवां नेटिव फ्यूरी युद्ध अभ्यास अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात के नौ सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? अमेरिका और यूएई के नौ सेनाओं के बीच हुआ था। और इसका आयोजन इसका आयोजन जो सातवां नेटिव फ्यूरी युद्ध अभ्यास है, इसका आयोजन यूएई के अल हमारा सैन्य अड्डे पर किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। इंद्रधनुष फाइव युद्ध अभ्यास, इंद्रधनुष फाइव युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों इंग्लैंड। इंद्रधनुष फाइव युद्ध अभ्यास भारत और इंग्लैंड के वायुसेना के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो भारत और इंग्लैंड के वायुसेना के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन गाजियाबाद गाजियाबाद के वायुसेना स्टेशन हिंडन में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो गाजियाबाद में स्थित वायुसेना स्टेशन हिंडन में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अजय वॉरियर युद्ध अभ्यास, अजय वॉरियर युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? अजय वॉरियर युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? तो ये भारत और इंग्लैंड देश के बीच हुआ। किसके बीच हुआ था? भारत और इंग्लैंड देश के थल सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो थल सेना के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन यूनाइटेड किंगडम के सेलिसबरी मैदान में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो यूनाइटेड किंगडम के सेलिसबरी मैदान में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। सी गार्डियन युद्ध अभ्यास, सी गार्डियन युद्ध अभ्यास चीन और किस देश के बीच हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों पाकिस्तान। दोनों हमारे विरोधी दोस्त। सी गार्डियन युद्ध अभ्यास चीन और पाकिस्तान के बीच हुआ था। किस देश के बीच हुआ था? तो चीन और पाकिस्तान के नौ सेनाओं के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन भारत के पश्चिमी तट पर किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। संप्रीति नाइन, संप्रीति नाइन युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों भारत और बांग्लादेश। संप्रीति नाइन युद्ध अभ्यास भारत और बांग्लादेश के थल सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो भारत और बांग्लादेश के थल सेनाओं के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन मेघालय के उमरोई में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो मेघालय के उमरोई में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे।
आयरन यूनियन ट्वेल्व युद्ध अभ्यास, आयरन यूनियन ट्वेल्व युद्ध अभ्यास संयुक्त अरब अमीरात और किस देश के बीच हुआ था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों अमेरिका। आयरन यूनियन ट्वेल्व युद्ध अभ्यास संयुक्त अरब अमीरात और अमेरिका के थल सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो संयुक्त अरब अमीरात और अमेरिका के थल सेनाओं के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन यूएई में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो यूएई में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। इंद्र युद्ध अभ्यास, इंद्र 2019 युद्ध अभ्यास, इंद्र ये जो 2019 में हुआ था ये युद्ध अभ्यास, इंद्र अभ्यास 2019 भा, भारत और किस देश के बीच हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों रूस। इंद्र अभ्यास 2019 भारत और रूस के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? भारत और रूस के बीच हुआ था। और भारत और रूस के किन सेनाओं के बीच हुआ था? तो थल सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? भारत और रूस के थल सेनाओं के बीच हुआ था। अच्छा दोस्तों, ये 2019 का युद्ध अभ्यास है, तो आप लोगों को पता होगा कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था। तो इसके बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एक वर्क मैं आप लोगों को देती हूँ, क्योंकि वर्क देने से हम लोग दोनों में कोऑर्डिनेशन बना रहेगा। आप भी कुछ वर्क कीजिएगा, मैं भी वर्क कर रही हूँ, तो आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान से टॉपिक को पढ़िएगा। नसीम अल बहर, नसीम अल बहर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास, नसीम अल बहर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ था? तो ये भारत और ओमान के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो भारत और नौ ओमान के बीच हुआ था। और ये जो नसीम अल बहर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास था, यह बारहवां संस्करण था। नसीम अल बहर का बारहवां संस्करण था, जिसका आयोजन गोवा के मोरमुगाओ तट पर, इसका आयोजन गोवा के मोरमुगाओ तट पर किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। सहयोग काजिन युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों जापान। सहयोग काजिन युद्ध अभ्यास भारत और जापान के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो भारत और जापान के बीच हुआ था। कौन सा युद्ध अभ्यास? सहयोग काजिन युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच हुआ था? तो भारत और जापान के बीच हुआ था। और इस युद्ध अभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इस युद्ध अभ्यास का आयोजन चेन्नई बंदरगाह पर किया गया था। कहाँ पर किया गया था? चेन्नई बंदरगाह पर किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे।
सूर्य किरण फोर्टीन युद्ध अभ्यास, सूर्य किरण फोर्टीन युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ था? तो सूर्य किरण फोर्टीन 2019 युद्ध अभ्यास भारत और नेपाल, भारत और नेपाल के थल सेनाओं के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो भारत और नेपाल के थल सेनाओं के बीच हुआ था। और इस युद्धाभ्यास का आयोजन नेपाल के रूपेनदेही जिले के सली झंडी में हुआ था। इस युद्धाभ्यास का आयोजन नेपाल के रूपेनदेही जिले के सली झंडी में हुआ था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। जायर अल बहर, वो नसीम अल बहर था, अभी जायर अल बहर पर आ रहा है। जायर अल बहर 2019 युद्धाभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों कतर। जायर अल बहर 2019 युद्धाभ्यास भारत और कतर के नौ सेनाओं के बीच हुआ था और इसका आयोजन कतर के दोहा में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो कतर के दोहा में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पे। सिन्यू मैत्री 2019 युद्धाभ्यास, सिन्यू मैत्री 2019 युद्धाभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ था? तो भारत और जापान के बीच हुआ था। सिन्यू मैत्री 2019 युद्धाभ्यास भारत और जापान के बीच, भारत और जापान के वायुसेना के बीच हुआ था। और इस युद्धाभ्यास का आयोजन पश्चिम बंगाल के पनागर शहर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? पश्चिम बंगाल के पनागर शहर में हुआ था। अब आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे कल एक न्यू टॉपिक के साथ। और किस न्यू टॉपिक पर वीडियो बनाना, अगला वीडियो किस टॉपिक पर होगा, इसके बारे में भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि दो आज वर्क मैं आप लोगों को दी हूँ कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर होगा इसके बारे में आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। और दूसरा वर्क मैं दी हूँ कि यूं इंद्र अभ्यास 2019 कहाँ पर आयोजित किया गया था। और आज का वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कल।